राज्य विधानसभा में शीतकालीन सत्र के तीसरे दिन आज भी जमकर हंगामा हुआ। विपक्ष ने सत्तापक्ष पर केंद्र से आवंटित चावल वितरण में 5000 करोड़ रुपए के घोटाले का आरोप लगाया। इसके बाद दोनों ही पक्षों के बीच जमकर नारेबाजी हुई, जिससे सदन की कार्रवाई बाधित हुई। केंद्र सरकार के गरीब अन्न योजना के चावल वितरण को लेकर भाजपा सदस्य धर्मलाल कौशिक ने सवाल उठाया और गड़बड़ी का आरोप लगाया। जवाब में खाद्य मंत्री अमरजीत भगत ने इन आरोपों का खंडन किया। उन्होंने कहा कि केंद्र से जितना चावल मिला उतना वितरित कर दिया, फिर घोटाले की बात कहां से आती है। मंत्री के जवाब से विपक्षी सदस्य संतुष्ट नहीं हुए और सदन में विभागीय मंत्री और विपक्षी सदस्यों के बीच बहस हुई। विपक्ष की ओर से डॉक्टर रमन सिंह, बृजमोहन अग्रवाल, अजय चंद्राकर, धर्मलाल कौशिक और नारायण चंदेल सहित अन्य सदस्यों ने गर्भगृह में जाकर नारेबाजी शुरू कर दी, जिसके बाद विधानसभा अध्यक्ष चरणदास महंत ने इन सदस्यों के निलंबन की घोषणा कर सदन की कार्रवाई को स्थगित कर दिया।